पहले आप सुबह सुबह इन दो चीजों को निगल लीजिए ये दो चीजें आपके जीवन में चमतकार कर सकती हैं ये बढ़ी अलसफाई करती है और साथ ही कोशिकाओं की सूजन को मिटा देती है अगर आप इसे पलट दें तो आप देखेंगी आपका दिन आराम से 20 घंटे तक चलता रहेगा बड़े आराम से बहुत खुशी हो रही है सुबह का नाश्टा आपके साथ करते हुए जो की बड़ा दिल्चस्प लग रहा है क्या आप अपने दिन के शुरुवात ऐसे ही करते हैं? जब हम खाना खाते हैं तो वो सबसे ज़रूरी बात जो हमको समझ लेनी चाहिए भोजन ही वो चीज है जो एक लेवल पर हमारे शरीर को बनाता है दूसरे लवल पर ये दिन भर चलने के लिए हमारे इंधन का मुख्य हिस्सा है जब मैं कहता हूँ इंधन का मुख्य हिस्सा मतलब और पहलू भी है यानि पानी, हवा, सूरज की रोशनी तो भोजन करने का पूरा पहलू ही संतुलित करना है यानि आपके जीवन में ज़ादा क्या है अगर आप एक खास तरह का खाना खाते हैं तो आपकी सत्तर प्रतिशतूर जा उस भोजन से आती है जो आप खाते हैं जिसका मतलब है पक्का आप दिन में 6-8 घंटा सोईंगी इसका मतलब है शरीर की मरम्मत का समय आपके जीवन का एक्तिहाई है आपके जीवन का एक्तिहाई हिससा यूँ ही चला गया बिना आप कोई पता चले कि हुआ क्या तो अगर आप अपने खाने का पैटर्न बदल दें और इसके और भी पहलू है इसमें योग का पहलू भी है लेकिन अगर आप बदलाव करें अगर आप इस तरह खाएं तो आप देखेंगी कि जितना खाना आपको चाहिए होता है वो काफी कम हो जाएगा आपको अपने आपको केवल इतने पर ही रोक के नहीं रखना पड़ेगा लेकिन इसके बाद भी अगर आपने कुछ खाया तो भोजन की मात्रा कम हो जाएगी और सूरज की रोशनी, हवा, पानी से उर्जा प्राप्त करने की आपकी योग गिता बढ़ जाएगी अभी जैसा मैंने कहा जादातर लोगों के लिए उनकी उर्जा का 70% भोजन से आता है अगर आप इसे पलट दें यानि कि 30-40% खाने से आए और बाकी उन 30 स्रोतों से तो आप देखेंगी कि आपका दिन आराम से 20 घंटे तक चलता रहेगा बड़े आराम से और आप जादा जीएंगी इसका मतलब ये है क्योंकि हर कोई जादा सालों तक जीने की सोच रहा है पर क्या ये जरूरी नहीं है कि आप जादा घंटे जीएं हर रोज लेकिन बस इतना ही या फिर आपके सुभे के नाश्टे में और भी कुछ होता है वैसे आमतोर पर एक अनार का फल भी होता है और अगर शारिरिक रूप से मैं बहुत जादा एक्टिव रहने वाला हूँ मान लीजे मैं गॉल्फ का एक राउन खेलने वाला हूँ क्योंकि मैं आठारा होल पैदल चलता हूँ वैसे चीज़े नहीं करता तो तब शायद मैं कुछ कार्बो हाइड्रेट जोड़ दूँ ये एक इडली या एक रोटी या वैसा कुछ हो सकता है मतलब या तो गे हूँ चावल या बाजरा इन में से कोई एक चीज हम जोड़ देते हैं ताकि शारिर एक गतिविधी के लिए हमें ज़रूरी कार्बो हाइड्रेट मिल जाए लेकिन अगर मैं केवल एक जादा मान से गतिविधी करने वाला हूँ और शारिर एक रूप से मैं जादा घूमने फिरने वाला नहीं हूँ बैठने वाला हूँ तो बस इतना ही हो सकता है, मैं किसी चीज़ का एक ग्लास पीलूँ, आम तोर पर हमारे पास एक खास तरह का बड़ा तरल सा बाजरे का दली आया वैसा कुछ होता है, जिसे आप कॉफी की तरह पी सकती है, मेरा मतलब यह तरल होता है, इसलिए. तो यहां मैं यह परूसी कई दिल्चस्प चीज़े देख सकती हूँ, अगर आप मुझे इसकी इंपोर्टन्स बताए, और यह बहुत इंट्रेस्टिंग से दिखने वाली पीली और हरी गोलिया, यह क्या है? एक है ताजी पिसी हुई नीम की गोली, नीम के पत्तियों की गोली, दूसरी है हल्दी की गोली, हल्दी हम यहीं आसपास बड़ी उपजाओ जमीन में उगाते हैं, जो पूरी तरह से जावे क्या और गानिक है, और नीम जाहिर है पेड़ों से आती है, यह दोनों चीज़े आपके जीवन में चमतकार कर सकती हैं, सुबह पहले आप इन दो चीज़ों को निगल जाएए, फिर आप 10-15 मिनट तक इंतिजार कीजे ताकि यह फैल जाएं, क्योंकि यह दोनों आपके पेड़ की पड़तों के सूजन के लेवल को कम कर देंगी, और वहां मौजूद साथ ही, ये आप में एक एक निखार लेकर आता है, आप मुझसे मत पूछेगा कि मुझ में निखार क्यों नहीं है आप में है हमीशा, तो मैंने अब तक कुछ खाया नहीं है, इसको खाली पेट खाना होता है? नहीं में अमरेगे हाँ, खाली पेट और थोड़ा सा पानी, ज्यादा पानी नहीं, ताकि इसमें फैल पाने जितना पानी हो, अभी यहाँ पर इन्होंने पानी कमरे के ताप पान वाला रखा है, लेकिन घर पर जब आप इसको लीजेगा, आप गुन-गुना पानी लीजेगा, गरम पानी नहीं वो हल्दी है, मैं थोड़ा धीरे खा रही हूँ, निगल जाओ पानी के बिना, आप पानी के साथ निगल सकती हैं, जैसे गोली खाते हैं, अब नीम, गाइस, मैं इसे खाने जा रही हूँ, ये कड़वी है सद्गुरू, तो देखिए, ये जीवन के लिए खुद को अभ्य अच्छा है, ये बड़िया तरीका है, और क्या है, यहां मुझे कुछ राइफरूट्स दिख रहे हैं, ये है अंकुरित मेथी, जो कि शरीर में कोश्य की इस्तर पर सफाई के लिए बहुत महतुपून होती है, आपको इसे अच्छे से चबाना चाहिए, जब तक आपके बिल्कुल पेस जैसी न बन जाए, फिर इसको निगल लीजे, और ये हैं भीगे हुए मुझे के दाने, ये 6-8 घंटे तक भीगोई गये हैं, तो इसे भीगोना बहुत महतुपून है, और ये बहुत बढ़िया क्वालिटी वाला प्रोटीन है, क्योंकि इसको जैविक रू जैसे हैं, जैसे इनको होना चाहिए, तो ये आपकी प्रोटीन की जरुद को भी पूरा कर देंगे, और इसमें और दूसरे बहुत सारे एंजाइम्स भी होते हैं, जो बहुत-बहुत महतुपून होते हैं, एक समय था जब महीनों तक मुंफली के दानों और एक केले पर जी चाहिए, लोग उगार हैं, लेकिन जादा लोग प्रिया नहीं हैं, और अब ये एं आखरोट या वालनुट्स, नुट्स के फाईदे तो आप जानती हैं, ये आपसे थोड़ा मिलता जुलता सा है, ना? ये मुझसे मिलता जुलता क्यूं है? क्योंकि ये नट्स है? ये हैं अंकुरित अंकुरित मूंग डाल जो की प्रोटीन से भरपूर है और इसका हरा हिस्सा बड़ा महतुपूर है और ये बहुत जरूरी है कि बादाम को भिगोया जाए और इसको छील लिया जाए क्योंकि इस तरह के मेवों में अपनी रक्षा करने का अपना खुद का एक तरीका होता है जैसे ये आप इसे पानी में भिगो देते हैं अब बीज को ऐसा लगता है उसे बोया जाएगा हम उसे निराश कर देंगे पर उसे ऐसा लगता है कि इसे बोया जाएगा वो अंकुरित होगा और एक बड़ा पेड़ बनेगा और उसके अपनी सपने होते हैं तो जब आप इन्हें भिगोते हैं तो वो क्या करता है कि इसके अंदर कुछ ऐसे कैंसर पैदा करने वाले रसायन होते हैं इसके अंदर ही वो सतय पर आ जाते हैं ये छिलके के ठीक नीचे होते हैं, ताकि कीडे उसे खाए नहीं, कीडे मकोडे उस पर उस समय हमला न कर दें, तो आप उसे भिगो देते हैं, उसे ये हैसास दिलाने के लिए कि वो उगने वाला हैं, और फिर उसे छील देते हैं, तब आप देखेंगे कि उस तरह के कैमेकल्स निकल गये हैं नहीं तो जब आप बादाम खाते हैं तो आप अंजाने में ही सही कैंसर को पैदा करने वाले हिस्से को भी खा जाते हैं ओ ये बड़ी गहरी बात है मुझे नहीं पता थी और हाँ एक बात मुझे अभी 10 मिल्ट रुखना पड़ेगा ना इससे पहले कि मैं ऐसाब खाऊँ नहीं आप ट्राइ कीजिए मैं कर सकती हूँ ओके बात करते करते करूंगी मैं शायद बादाम के साथ शुरू करूंगी आप मेथी नहीं खा रही है वो भी कड़वी है ओ ऐसा क्या और ये बहुत अच्छी चीज़ है ओके मैं ट्राइ करते हूँ ये बढ़िया सफाई करती है और ये कोशिकाओं की सूजन को भी मिटा देती है ये बहुत ज़रूरी है ऐसा कोई खाना है जो हमें नहीं खाना चा और जगे लिए्ये बजया से अवे संटी है डिए अच्छी चीज़ है ये ये है ये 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 है